फर्स्ट नंबर प्रश्न आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि binary fission is a type of, यानी कि द्विखंडन एक प्रकार का क्या होता है, कायिक प्रवर्धन, अलैंगिक जनन, लैंगिक जनन और डी है इनमें से को नहीं। तो द्विखंडन जो होता है एक प्रकार का यह अलैंगिक जनन होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो बी ऑप्शन है इसका राइट आंसर हो जाएगा असेक्सुअल रिप्रोडक्शन, इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो बी है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। आंसर जो है आप अपना टाइप करते चलेगा दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने उपस्थित हो चुका है कि मासिक चक्र पाया जाता है मनुष्य की मादा में, स्तनपायी मादा में और या प्रीमेट की मादा में, और डी है इनमें से को नहीं। तो प्रश्न था कि मेंस्ट्रुअल साइकिल एक्यूट्स इन, तो ये ये जो होता है प्रीमेट की फीमेल में पाया जाता है, यानी कि ऑप्शन जो यहाँ पे जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और यहाँ पे प्रश्न है कि एंटीमोफिलस पुष्पों में परागण का माध्यम क्या होता है, तो in case of entomophilous flowers pollinating agent में भी, तो यहाँ पे बताना कि एंटीमोफिलिस पुष्पों में परागण का जो माध्यम होता है, उम्मीद करते हैं आप सभी का जो है वही आंसर आगे होगा कीट, जो कि राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर जो बी है इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने उपस्थित हो चुका है कि नारियल में तरल एवं गुदेदार पदार्थ होता है, तो the fleshy and water substance in coconut is, तो यहाँ पे भ्रूण अंतर्भित्ति, भ्रूणपोष और डी इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे बता देना कि नारियल में तरल एवं गुदेदार जो पदार्थ होता है यह एक प्रकार का भ्रूणपोष होता है, यानी कि ऑप्शन जो यहाँ पे जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। और यहाँ पे देख सकते हैं प्रश्न को जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि इनमें से किसका स्वर ऊंचे या स्वरमान होता है। यहाँ पे बताना कि सबसे अधिक जो हो किसका जो स्वरमान ऊंच होता है, तो पुरुष, स्त्री, किन्नर या डी इनमें से कोई नहीं। तो स्त्री का इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वह ऑप्शन नंबर जो बी है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और यहाँ पे वॉइस is high से पिचेड इन, तो ये होता है फीमेल। और यहाँ पे प्रश्न आप देख रहे होंगे और बता दीजिए कि मानव के शुक्राणुओं की संख्या कितनी होती है, जोड़ा में बताइए कि जोड़ा में मानव के शुक्राणुओं की संख्या कितनी होती है, जल्दी से कमेंट कीजिए दोस्तों। और यहाँ पे है कि मानव स्त्रियों में अंडे का निर्माण होता है गर्भाशय में, फिलोपियन ट्यूब में, ओवेरियन फॉलिकल में और डी है इनमें से कौन नहीं। तो मानव स्त्रियों में अंडे का जो निर्माण होता है यह किसमें होता है, तो यहाँ पे सिक्स नंबर प्रश्न का राइट आंसर जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं कि ओवेरियन फॉलिकल में, जो कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो सी है वह सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर जो हो जाएगा वह सी आंसर हो जाएगा। और जो हम पूछे थे कि मानव में गुणसूत्र की संख्या कितनी होती है जोड़ा में, तो जो भी दोस्तों तेईस जोड़ा बताए थे उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आइए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं। और यहाँ पे सेवन प्रश्न आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि मनुष्य की प्राथमिक शुक्राणु कोशिकाओं में ऑटोसोम्स की संख्या कितनी होती है। In human primary spermatocyte number of autosomes is. तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा कि मनुष्य की प्राथमिक शुक्राणु कोशिकाओं में ऑटोसोम्स की संख्या कितनी होती है? तो सेवन नंबर प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वह फोर्टी फोर होती है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने उपस्थित हो चुका है कि बी शुद्ध लाल पुष्प एवं बी शुद्ध सफेद पुष्प वाले पौधे में संकरण कराने से पहली संतति में सभी गुलाबी पुष्प वाले पौधे मिले, यह एक प्रकार का क्या है? अपूर्ण प्रभाविता, पूर्ण प्रभाविता, संकर या डी ही इनमें से कोई नहीं। तो एक नंबर प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वह अपूर्ण प्रभाविता, जो भी दोस्तों दिए हैं ऑप्शन नंबर ए, उनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और एक प्रश्न उत्तर पूछ लिया जाता है कि आनुवंशिकी के पिता किसे कहा जाता है? जल्दी से कमेंट कीजिए कि आनुवंशिकी के पिता किसे कहा जाता है। और यहाँ पे प्रश्न है कि इनमें से कौन वैश्विक सामान्य रक्तदाता समूह है, यानी कि universal donor of blood group is. तो यहाँ पे बताना है कि जो सामान्य रक्तदाता समूह कौन सा हो जाएगा, ए बी, ए बी और या ओ। तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा, जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर डी के साथ जा रहे हैं यानी कि ओ, जो कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और ओ में भी अगर कहा था कि ओ में भी कौन सा है जो सर्वदाता होता है तो ओ माइनस देता है, याद रखिएगा, पॉजिटिव नहीं देता है, ओ माइनस ही देता है। तो वैसे यहाँ पे हम लोगों को ओनली फॉर जाना है कि कौन सा है जो रक्तदाता समूह होता है यानी कि सर्वमान्य। तो ये ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो डी है यानी कि वो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और जो बी पॉजिटिव होता है, बी, ये किसी भी जो है नहीं होता है, किसी भी ब्लड ग्रुप से यह खून ले सकता है, बी पॉजिटिव में ऐसा गुण होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी दोस्तों। और ये बी जो, बी जो होता है यह किसी को भी नहीं दे सकता है, याद रखिएगा। और यहाँ पे है कि इनमें से कौन यौन संबंध गुण है, वर्णांधता, रतौंधी, पूर्ण अंधता और इनमें से कोई नहीं। तो which of them is six sorry sex linked characters. तो यहाँ पे यौन संबंध गुण कौन सा हो जाएगा? तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा ये वर्णांधता होता है, यानी कि कलर ब्लाइंडनेस इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर जो ए है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। और एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि यौन संचारित रोग कौन कौन से होते हैं, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि यौन संचारित रोग कौन कौन से होते हैं, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न देखिए कि जब कोई गुण एक से अधिक विपरीत जोड़े यानी कि एलील द्वारा संचालित होता है तो उसे क्या कहते हैं। ये प्रश्नोत्तर जो है बार बार बोर्ड एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो जब कोई गुण एक से अधिक विपरीत जोड़ों द्वारा संचालित होता है उसे ही हम लोग आसानी में से बहुविकल्पता कहते हैं, यानी कि जो ई ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आइए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने उपस्थित हो चुका है कि प्यूरिन की जगह पिरामिडीन अथवा पिरामिडीन की जगह प्यूरिन के प्रतिस्थापन को क्या कहते हैं। तो यहाँ पे इंग्लिश वाले इंग्लिश यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि replacement of purine by pyrimidine और vice versus versa is known as. तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा कि जब प्यूरिन के जगह पर पिरामिडिन अथवा पिरामिडिन के जगह पर प्यूरिन के प्रतिस्थापन को क्या कहते हैं, क्या ट्रांजिशन, ट्रांसवर्सन, ट्रांसलोकेशन या ट्रांसफॉर्मेशन। तो यहाँ पे इसको हम लोग आसानी में से जो कहते हैं ट्रांसवर्सन कहते हैं, यानी कि जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और यहाँ पे प्रश्न आप देख सकते हैं कि one of the terminating codon is, यानी कि इनमें से कौन समापन कूट हो, होते हैं। तो यहाँ पे समापन कूट यहाँ पे पूछा गया है U double A, U double C, A U G या जी यू जी। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा कि समापन कोट, कोट कौन कौन से होते हैं। यहाँ पे इस प्रश्न का जो, जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर ए के साथ जा रहे हैं कि यू डबल ए जो कि राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ये जो है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। आइए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं और यहाँ पे बता देना है कि इनमें से कौन अंडज है, एकिडना, कंगारू, गाय या डी है, इनमें से कौन है। तो यहाँ पे बताना कि अंडज कौन है। तो यहाँ पे ये प्रश्न उत्तर देखते ही आप सभी का जो है वह आंसर आगे होगा कि एकिडना जो है यह एक प्रकार का अंडज हो जाएगा। ऑप्शन नंबर जो ए है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और बता दें कि जो भी दोस्तों नए जुड़े होंगे चैनल से वो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक नहीं किए होंगे तो जरूर ही लाइक कर लीजिएगा, क्योंकि आपके लिए अब धाकड़ तैयारी करवाई जा रही है इसी चैनल के माध्यम से। आपको बहुत ही धाकड़ ये वीडियो आज की होने वाला है, क्योंकि इसमें बहुत से आपको सवालों को न्यू भी पता चलेगा और आपको और आपकी तैयारी भी मजबूत हो पाएगी। तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो राइट आंसर था वह ऑप्शन नंबर जो ए है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं प्रश्न को कि लेमार्कवाद का संबंध क्या था। तो यहाँ पे उपयोग एवं अनुपयोग, उपार्जित लक्षणों की वंशागति और दोनों और डी है इनमें से कौन है। तो लेमार्किज्म is concerned with, तो यहाँ पे लेमार्कवाद का जो संबंध था उम्मीद करते हैं आप सभी का जो है वह आंसर आएगा ऑप्शन नंबर सी, जो कि राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। और यहाँ पे आप सोलह नंबर प्रश्न आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि फील पाँव या हाथी पाँव रोग का रोगाणु क्या होता है। बुचेरिया, स्केरिस, टीनिया और डी इनमें से कौन है। तो कॉजल ऑर्गेनिज्म ऑफ एलिफेंटेसिस इज, तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा कि फुल फील पाँव या हाथी पाँव रोग का रोगाणु क्या होता है। तो ये प्रश्न उत्तर देखते ही आप सभी का जो है इसका आंसर आ गया होगा कि इसका आंसर क्या होगा। तो ये ऑप्शन नंबर जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं कि बुचेरिया, जो कि राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। सेशन अगर अच्छी लग रही हो तो लाइक जो कीजिएगा दोस्तों। और यहाँ पे देखिए प्रश्न को कि अंतःसंक्रमण से वृद्धि होती है, समजातता विषमजातता दोनों और डी इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा कि अंतःसंकरण से वृद्धि होती है, तो इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वह विषमजातता हो जाएगा, यानी कि जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आइए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने उप-, उपलब्ध भी हो चुका है कि the best milk cattle is, तो यहाँ पे बताना है कि सर्वोत्तम दुधारू नस्ल के पशु कौन से होते हैं। लाल सिंधी, होलस्टीन फ्रीजियन और साहिवाल और डी में से कोई नहीं। तो ये प्रश्न उत्तर देखते ही आप सभी का जो है वह सबसे पहले भी आंसर आगे होगा कि सर्वोत्तम दुधारू नस्ल की कौन सी पशु हो जाएगी। तो जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर बी के साथ गए हैं उनका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। बी जो है होलस्टीन फ्रीजियन, जो कि राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। और एक प्रश्न उत्तर पूछा जाता है कि गेहूं के प्रोन्नत किस्में कौन कौन से होते हैं? जल्दी से एक दो छाप दीजिए कमेंट बॉक्स में कि गेहूं के प्रोन्नत किस्में कौन कौन से होते हैं, जल्दी से बता दीजिए दोस्तों। और यहाँ पे देखी देखिए प्रश्न को कि बैक्टीरिया की खोज किसके द्वारा किया गया था। तो दोस्तों बैक्टीरिया की खोज किसके द्वारा किया गया था? Discovered of bacteria was done by. तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो क्या कोच लुएन है पास्चर और यहाँ पे डी है, इनमें से कोई नहीं। तो जब ये दोस्तों अगर बैक्टीरिया की बात किया जाए तो ये जो खोज किया गया था लुएन हॉक के द्वारा, यानी कि ऑप्शन जो बी है इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। और दोस्तों जीवित कोशिका की जो खोज किया गया था, जीवित कोशिका, तो जीवित कोशिका की खोज ये लुएन हॉक के द्वारा ही किया गया था दोस्तों। जीवित कोशिका की खोज लुएन हॉक के द्वारा किया गया था। और जो मृत कोशिका थी, वैसे हम लोग कोशिका के नाम से ही जानते थे कि कोशिका की खोज किसके द्वारा किया गया था, तो रॉबर्ट हुक के द्वारा किया गया था कोशिका की खोज। लेकिन वो कोशिका कैसी थी, तो वह मृत कोशिका थी, याद रखिएगा। वो कोशिका जो थी वह मृत कोशिका थी और जो जीवित कोशिका की जो खोज किया गया था दोस्तों वह लुएन हॉक के द्वारा ही किया गया था। और वैसे और कोशिका मृत कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक के द्वारा किया गया था। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वह लुएन हॉक के द्वारा ही किया गया था। और यहाँ पे है कि डॉफ यानी कि सना हुआ आटा इनमें से किसके कारण मुलायम या हल्का होता है? ये the gas responsible for puffing of dough is. तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा कि डफ इनमें से किसके कारण मुलायम या होता है? तो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन, ऑक्सीजन और डी इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे बीसवां प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वह ऑप्शन नंबर बी के साथ, सॉरी ये जो है इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। और मीथेन को मार्स गैस के नाम से जाना जाता है और धान के खेतों से मीथेन गैस ही निकलता है और उसका जो सूत्र होता है सी एच फोर होता है, याद रखिएगा। और यहाँ पे बता दीजिए कि गोल्डन राइस में कौन सा विटामिन पाया जाता है, गोल्डन राइस में कौन सा विटामिन पाया जाता है, जल्दी से कमेंट कर दीजिए कि गोल्डन राइस में कौन सा विटामिन पाया जाता है। और यहाँ पे इस प्रश्न का आंसर जल्दी से बता दीजिए कि द्रव यानी कि तरल पदार्थ को सत्तर से अस्सी सेंटीग्रेड पर गर्म कर एकाएक तेजी से ठंडा करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो heating of liquid up to seventy to eighty degree centigrade followed by rapid cooling is known as. तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा? मिथचुराइजेशन, पाश्चुराइजेशन, लिक्विफिकेशन और डी इनमें से कोई नहीं। तो द्रव अस्सी से सत्तर डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म कर एकाएक उसे तेजी से ठंडा करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इसे हम लोग पाश्चुराइजेशन के नाम से जानते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और यहाँ पे देख सकते हैं प्रश्न को जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि क्लोन की पहचान करते हैं पीसीआर से, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस से या ऑटो रेडियोग्राफी से या डी इनमें से कोई नहीं, सॉरी इनमें से सभी। तो detection of clone is done by. तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि क्लोन की पहचान किससे करते हैं? तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा बाईस का, जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर सी के साथ जा रहे हैं कि ऑटो रेडियोग्राफी से, उनका राइट आंसर हो जाएगा option number C. C C is the right answer for this question. Answer जो है आप अपना टाइप करते चलेगा दोस्तों, इससे पता चलेगा कि आपकी जो तैयारी है कितनी धाकड़ तरीके से हो रही है।
और यहाँ पे बता देना है कि इकोलॉजी शब्द दिया गया था ओडम के द्वारा, हैकल या हार्वे और डी में से को नहीं। तो, तो इकोलॉजी शब्द किसके द्वारा दिया गया था दोस्तों? यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा? तो जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी के साथ जा रहे हैं हेकल के द्वारा, उनका राइट आंसर हो जाएगा option number B. B is the right answer for this question. और यहाँ पे देख सकते हैं प्रश्न को कि एंटीबायोटिक शब्द के प्रणेता कौन है? यहाँ की the term of antibiotic was connected by, तो फ्लेमिंग, जेनर और वाक्समैन, और यहाँ पे डी है, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे बता देना है कि फ्लेमिंग सॉरी एंटीबायोटिक शब्द के प्रणेता कौन है? तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वह जेनर के द्वारा दिया गया था। यानी कि ऑप्शन यहाँ पे जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और एक प्रश्न उत्तर पूछ लिया जाता है कि मटर के पौधे सॉरी हस वहीं मटर के पौधे पर जो अनुवंशिकी पद के पिता मेंडल को कहा जाता है, हम यही पूछना चाहते हैं कि मटर वाला कि जो मेंडल जो थे वह किस पौधे पर अपना प्रयोग दर्शाया था, तो मटर ही हम पूछने वाले थे, लेकिन यहाँ पे आंसर बता दीजिए दिए हैं दोस्तों। तो जल्दी से एक प्रश्न उत्तर अभी के अभी टाइप कर दीजिए कि, कि जो डब्ल्यू एच ओ होता है, डब्ल्यू एच ओ इसका फुल फॉर्म क्या होता है, डब्ल्यू एच ओ का फुल फॉर्म क्या होता है, जल्दी से टाइप कर दीजिए। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने आ चुका है कि फेरोमोन जाल में क्या होता है, तो फेरोमोन ट्रैप्स है, तो यहाँ पे नर फेरोमोन मादा फेरोमोन दोनों और डी इनमें से कौन नहीं। तो फेरोमोन जाल में क्या होता है, तो पच्चीसवां नंबर प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा यह ऑप्शन नंबर जो बी है इस प्रश्न का राइट आंसर होगा मादा फेरोमोन, यानी कि जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। आइए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने आ चुका है कि दही एवं पनीर उत्पादक होता है, यानी कि yoghurts and cheese are produced by product by, तो यहाँ पे बताना है कि दही एवं पनीर उत्पादक होता है, तो ये जो होता है किसका, किण्वन के, पाश्चुराइजेशन के, निर्जलीकरण से या डी इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे छब्बीस नंबर प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा ये किण्वन के हो जाएगा, जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और एक प्रश्न तो दोस्तों पूछ लिया जाता है कि दूध से दही बनाने में कौन सा जीवाणु का उपयोग किया जाता है, यानी कि किस जीवाणु का उसमें महत्वपूर्ण भूमिका होती है, तो यानी कि शुद्ध शब्द में कहा जाए तो कि दस दही में कौन सा जीवाणु पाया जाता है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में इसका आंसर छाप दीजिए गोली की तरह दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने उपस्थित हो चुका है कि एक प्लाज्मिड खुद से अपने जैसा बना सकता है या लाइपेज से संबंधित होता है, क्रोमोसोम से संबंधित या इनमें से कोई नहीं। तो अ प्लाज्मिड can, तो यहाँ पे एक प्लाज्मिड क्या हो सकता है, तो सत्ताईस नंबर प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा यह खुद से अपने जैसा बना सकता है, यानी कि ऑप्शन जो यहाँ पे जो ए है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ए। और यहाँ पे प्रश्न आपके सामने आ चुका है कि घरेलू अपवाहित जल के जलाशयों, नदियों, झीलों में मिलने से इनमें से किसमें वृद्धि होती है? तो यहाँ addition of sewage in water bodies e g ponds, rivers, lakes E T C leads in the increase of. तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या है? घरेलू अपवाहित जल के जलाशयों, नदियों एवं झीलों से मिलने इनमें से किसमें वृद्धि होती है? तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वह दोनों हो जाएगा बी डी ओ और सी ओ डी, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो सी है इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। और यहाँ पे आज का उनतीसवां प्रश्न आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि अम्लीय वर्षा होती है जीवाश्म ईंधन के दहन से, सी एफ सी से, ओजोन से और डीहिन में से कोई नहीं। तो अम्लीय वर्षा किसके कारण होती है? तो यहाँ पे उनतीसवां प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा जीवाश्म ईंधन के दहन से, यानी कि जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि सी एफ सी का फुल फॉर्म क्या होता है, सी एफ सी का फुल फॉर्म क्या होता है। चलिए हम लोग ओजोन के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। चल चलिए आप लोग यहाँ पे सी एफ सी का फुल फॉर्म बताइए। देखिए ओजोन का सूत्र होता है ओ थ्री, और ओजोन दिवस जो, जो मनाया जाता है सोलह सितंबर को मनाया जाता है। और ओजोन किसमें पड़ता है? तो स्ट्रेटोस्फीयर में पड़ता है ओजोन, याद रखिएगा। ओजो, ओजोन का जो सूत्र होता है ओ थ्री होता है, और जो ओजोन दिवस जो मनाया जाता है वह सोलह सितंबर को मनाया जाता है। उम्मीद करते हैं आप लोग जो है वह सी एफ सी का फुल फॉर्म बता दिए होंगे। तो जो भी दोस्त क्लोरोफ्लोरोकार्बन के साथ गए थे उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। सी एफ सी का फुल फॉर्म जो होता है वह क्लोरोफ्लोरोकार्बन ही होता है। तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वह ऑप्शन नंबर जो ए है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। और जो भी दोस्तों नए जुड़े हो तो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों को अधिक से अधिक इस चैनल के बारे में बताने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि अब, अब से जितने भी मतलब जो सेशन आएंगे वह बोर्ड से रिलेटेड ही होंगी और बोर्ड एग्जाम में यानी कि हंड्रेड परसेंट छपने वाले प्रश्न ही आपको करवाया जाएगा, अन्यथा अलग से कोई भी, भी वीडियो इस चैनल पर नहीं आएगी, यानी कि वही आपको दिया जाएगा जो आपके लिए कि अब सक्सेस का कार्य करेगा दोस्तों। तो आप जो है अपने दोस्तों को अधिक से अधिक बताने का प्रयास कीजिएगा दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने उपस्थित हो चुका है कि गुदेदार या मांसल तने का होना अनुकूलन होता है, यानी कि fleshy stem is an adaptation found in. तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा? मरुस्थलीय पौधे का, जलीय पौधों का, दोनों और डिहीन में से को नहीं, तो गुदेदार तने का होना अनुकूलन होता है। तो ये जो प्रश्न है इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वह मरुस्थलीय पौधे का है, यानी कि जो ए ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। आइए दोस्तों नेक्स्ट हम प्रश्न को कवर करते हैं। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने आ चुका है कि the monocarpic plant is, यानी कि एक पूरे जीवन भर में एक ही बार पुष्पित होते हैं, बांस के, आम, ताड़ और डिहीन में से कौन है? तो यहाँ पे बताना है कि कौन सा जो पेड़ है जो पूरे अपने जीवन भर में एक ही बार पुष्पित होते हैं। तो ये प्रश्न उत्तर देखते ही आप सभी का जो है वह आंसर आगे होगा गोली की तरह कि ऑप्शन नंबर ए यानी कि बांस, बम्बू, जो कि राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। ए जो है इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। और एक क्वेश्चन दोस्तों पूछ लिया जाता है कि एक संकर के लिए फिनोटाइपिक अनुपात क्या होता है। जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि एक संकर के लिए फिनोटाइपिक अनुपात क्या होता है।
और यहाँ पे बता देना है कि किसी पारिस्थितिक तंत्र में जैविक अवयव होते हैं, उत्पादक, उपभोक्ता, विखंडनकर्ता या उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे बताना है कि in an ecosystem biotic components involve. तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो राइट आंसर होना चाहिए दोस्तों, तो जो भी दोस्तों बत्तीस का यहाँ पे बता रहे हैं ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी, जो कि राइट आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ दी। जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर डी के साथ गए हैं उनका राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे आइए तैंतीसवां प्रश्न को देखते हैं जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है दोस्तों कि डीएनए के वे भाग जो प्रोटीन संश्लेषण हेतु कोडिंग में भाग नहीं लेते हैं उन्हें क्या कहते हैं। तो the part of DNA which are not involved in coding for protein synthesis are known as. तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा, डीएनए के वे भाग जो प्रोटीन संश्लेषण हेतु कोडिंग में भाग नहीं लेते हैं उन्हें क्या कहते हैं। तो ये प्रश्न से पहले आप लोग बता दीजिए कि डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है। जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है, जल्दी से बता दीजिए। तो इस प्रश्न का जो वैसे इसका राइट आंसर जो होना चाहिए दोस्तों, ये इंट्रॉन्स के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन जो यहाँ पे जो ए है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आइए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पे सॉरी क्वेश्चन नंबर आप देख सकते हैं चौंतीसवां प्रश्न हम लोगों से क्या कर रहा है कि lac operon and tryptophan operons are are the ideal model of gene expression in. तो यहाँ पे बताने के लिए ओपरन एंड ट्रिप्टोफैन ओपरन सही ढंग से जीन अभिक्रिया विधि दर्शाते हैं। यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा, तो यहाँ पे चौंतीसवां प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ चल जाएगा, नहीं बैक्टीरिया इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ पे प्रश्न आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है कि संबद्धता की खोज किसने की, मेंडल ने, स्टैनली एमिनल पन्ने ने और डीहिन में से को नहीं। तो यहाँ पे संबद्धता की खोज किसके द्वारा किया गया था दोस्तों, यहाँ पे बता देना है इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। तो जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो सी के साथ जा रहे हैं उनका राइट आंसर हो जाएगा option number C, C the right answer for this question. और यहाँ पे इंग्लिश वाले देख सकते हैं कि हु डिस्कवर्ड लिंकेज फिनोमेनन, तो यहाँ पे पुन पुण्यत के साथ इसका राइट आंसर हो जाएगा पढ़ने के साथ। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी दोस्तों। तो चलिए दोस्तों हम लोग दूसरे मॉडल पेपर को हल करते हैं और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने उपलब्ध हो चुका है कि पराग कण का बाह्य चोल बना होता है। यहाँ पे बता दें कि exine of poly pollen grain is made up of. तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा कि पराग कण का बाह्य चोल जो बना होता है पेक, पेक्टोसेल्यूलोज, लिग्नोसेल्यूलोज, स्पोरोपोलेनिन और यहाँ पे पराकिट। तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो राइट आंसर होना चाहिए दोस्तों, ये जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर सी के साथ जा रहे हैं यानी कि स्पोरोपोलिनिन जो कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने उपलब्ध हो चुका है कि एगारोज किससे प्राप्त किया जाता है।
तो from where agarose is obtained, समुद्री घास, मक्का, साइकस और डी है हाइड्रिला। तो यहाँ पे बता देना है कि एगारोज किससे प्राप्त किया जाता है। तो ये प्रश्नोत्तर देखते ही आप सभी का जो है वह आंसर आगे होगा कि इसका आंसर सबसे पहले हम ही बताएंगे। तो आपका जो आंसर आएगा आएगा ऑप्शन नंबर ए, जो कि राइट आंसर होगा सी वीड्स। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। ए भी जो भी दोस्त दिए हैं उनका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। दोस्तों हम दोस्तों उस समय पूछे थे कि एक संकर के लिए फिनोटिपिक अनुपात क्या होता है, तो जो भी दोस्त तीन अनुपात वन के साथ गए थे उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। और ये क्वेश्चन चलिए दोस्तों द्विसंकर के लिए बता दीजिए दोस्तों अभी कभी दोस्तों कि द्विसंकर के लिए फिनोटिपिक अनुपात क्या होता है। जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि द्विसंकर के लिए फिनोटिपिक अनुपात क्या होता है। तो यहाँ पे प्रश्न आप देख सकते हैं, ये प्रश्नोत्तर बार बार हमारे बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं और आपको हम बार बार सेशनों के माध्यम से बताते हुए आ रहे हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा कि ten percent law of energy transfer in a food chain is given by, यानी कि आहार श्रृंखला में दस परसेंट ऊर्जा स्थानांतरण का नियम किसने दिया था? तो ये स्टेनले, लिंडेमान, विजमैन और टंसले। तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा, जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर बी के साथ जा रहे हैं लिंडेमान, उनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों B is the right answer for this question. अभी ही दोस्तों कुछ देर पहले हम पूछे थे कि द्विसंकर के लिए फिनोटिपिक अनुपात क्या होता है, तो नौ अनुपात नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात वन जो भी दोस्त दिए थे उनका बिल्कुल ही सही आंसर था दोस्तों, बिल्कुल ही सही आंसर। तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वह ऑप्शन नंबर बी के साथ चला चला जाएगा। और एक प्रश्नोत्तर पूछ लिया जाता है कि ऊर्जा का पिरामिड कैसा होता है, ऊर्जा का जो पिरामिड होता है वह कैसा रहता है, ऊर्जा का पिरामिड कैसा रहता है। हम जो क्वेश्चन पूछे आपको समझ में भी आ गया होगा कि हम क्या पूछना चाहते हैं। तो आप सभी जो है आंसर जल्दी से बता दीजिए कि ऊर्जा का पिरामिड कैसा होता है। तो यहाँ पे बताना कि इनमें से कौन श्रृंखला प्रारंभन कोडन हो जाएगा, which of the following is chain initiation codon. तो यहाँ पे बता देना है कि इनमें से कौन जो श्रृंखला है जो कि प्रारंभन कोडन हो जाएगा, A U G, C C C, U U A G और यू डबल ए। तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा फोर का, जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर ए के साथ गए हैं कि यू ए जी जो कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ए जो है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। तो आइए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं। और यहाँ पे भी प्रश्न आपके सामने उपस्थित हो चुका है कि इनमें से किस क्रिया से डीडीटी की सांद्रता की अगली पोषी स्तर में बढ़ती है। तो by which process concentrations of DDT increase in the next trophic level. तो यहाँ पे जल प्रस्फुटन, जैव आवर्धन, सुपोषण या ओजोन प्रदूषण। तो यहाँ पे बता देना है कि इनमें से किस क्रिया से डीडीटी की सांद्रता अगली पोषी स्तर से में वृद्धि होती है। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर जो होना चाहिए दोस्तों, जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर बी के साथ जा रहे हैं जैव आवर्धन, उनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दोस्तों, B is the right answer for this question.
और दोस्तों कुछ ही पल पहले हम पूछे थे और आपका जवाब भी आगे होगा कि सदैव सीधा ऊर्जा का जो पिरामिड होता है वह सदैव सीधा ही होता है, यानी कि ऑलवेज अपराइट होता है, याद रखिएगा, सदैव सीधा होता है, ऑलवेज अपराइट। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने उपलब्ध हो चुका है कि सुजाक गोनोरिया रोग होता है, तो यहाँ पे जल जनित रोग, हवा जनित रोग, यौन संचारित रोग और यहाँ पे रोग जन नहीं है। तो देखिए वैसे भी हम लोगों को तीन ही क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तीन ही यौन संचारित रोग के हम लोग उदाहरण जानते हैं और तीन ही हम लोग से बार बार बोर्ड एग्जाम में, में पूछा जाता है। या तो एड्स का पूछेगा बोर्ड एग्जाम में, या तो या तो सिफिलिस का पूछेगा, या तो हम लोगों से गोनोरिया का पूछेगा, यानी कि सुजाक का पूछेगा। तो ये तो जो तीनों होता है ये सभी जो होता है ये यौन संचारित रोग होता है, यानी कि सेक्सुअल टर्मिनेटेड डिजीज होता है, यानी कि जो ऑप्शन नंबर जो सी है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। देखिए या तो एड्स रहेगा आपके बोर्ड एग्जाम में, या तो सिफिलिस रहेगा, या तो गोनोरिया रहेगा, तीनों में से एक प्रश्नोत्तर जो है आपके बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड परसेंट रहने ही वाले हैं। ये हमसे लिख कर ले लीजिए कि हंड्रेड परसेंट रहने ही वाले हैं। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दोस्तों। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने उपलब्ध हो चुका है कि जब किसी परिवर्तन में प्यूरिन के स्थान पर पिरिमिडिन प्रतिस्थापित हो जाए तो उसे क्या कहते हैं। तो यहाँ पे इसे हम लोग आसानी में से जो कहते हैं दोस्तों ये कहते हैं ट्रांसवर्सन, यानी कि ऑप्शन यहाँ पे जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी। और एक प्रश्न उत्तर पूछा जाता है कि पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है। और महिलाओं में शल्यक्रिया द्वारा बांध्यकरण प्रक्रिया को क्या कहते हैं, surgical sterilisation process in female known as, यहाँ पे नलिका उच्छेदन, शुक्रवाहक उच्छेदन, प्रत्यारोपण या डी है रोधक। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि महिलाओं में शल्यक्रिया द्वारा बांध्यकरण प्रक्रिया को क्या कहते हैं। तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो सही आंसर जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं, यानी कि नलिका उच्छेदन ट्यूबेक्टोमी, जो कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो दोस्तों जो भी दोस्त पर्यावरण दिवस पाँच जून को कहे बताए हैं उनका बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा, पाँच जून को ही पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। जितने भी हम अलग से क्वेश्चन पूछ रहे हैं आपका Rivision भी हो रहा है और बोर्ड एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन अगर पूछा जाता है तो आप हंड्रेड परसेंट कर कर आइएगा, ये पूरे गारंटी के साथ कर सकते हैं। मेरा जो लक्ष्य है पैंतीस में पैंतीस, आपका तो जरूर ही इसे बार आने ही वाला है। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने उपस्थित हो चुका है कि अनुमील्य परागित फूल होते हैं। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा कि चिस्टोगेमस फ्लावर्स are. तो यहाँ पे अनुमूल्य परागित फूल कैसे होते हैं यहाँ पे बताना है कि कीट परागित, चमगादड़ परागित, स्वपरागित और डी है, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा कि अनुमील्य परागित फूल कैसे होते हैं। तो नाइन प्रश्न का जो राइट आंसर होगा वह सिर्फ पोलिनेटेड होता है, यानी कि ऑप्शन यहाँ पे जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और यहाँ पे बता देना है।
कि हिस्टामिन संबंधित होता है, उदासीन, लिम-, बी लिम्फोसाइट, एंटीबॉडी और एलर्जी। तो यहाँ पे हिस्टामिन किससे संबंधित रहता है? यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा? तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि हिस्टामिन संबंधित रहता है, तो ये जो होता है यह एलर्जी से होता है। जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर डी के साथ जा रहे हैं उनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और एक क्वेश्चन दोस्तों पूछ लिया जाता है कि बी लिम्फोसाइट और टी लिम्फोसाइट किससे संबंधित होता है, यानी किससे उत्सर्जित होता है। जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि बी लिम्फोसाइट या टी लिम्फोसाइट किससे उत्सर्जित होता है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए दोस्तों कमेंट बॉक्स में। तो यहाँ पे बता देना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा कि अंड समुच्चय बना होता है, यानी कि एक एपरेटस कंसिस्ट्स ऑफ। यहाँ पे अंड समुच्चय किससे बनता बना होता है? अंड कोशिका से, सहायक कोशिका से, दोनों से, और डी है प्रतिव्यांशांत कोशिकाएं से। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा कि अंड समुच्चय बना होता है। तो ये प्रश्नोत्तर देखते ही आप सभी का जो है वह आंसर आ गया होगा कि अंड समुच्चय जो बना होता है या दोनों से बना होता है, यानी कि जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। दोस्तों अगर सेशन अच्छी लग रही हो तो लाइक जो कीजिएगा दोस्तों, और अगर चांस पे अगर नहीं जुड़े हो तो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण अब सेशन आने वाली है जो कि आप सक्सेस का कार्य करेगी। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने उपस्थित हो चुका है कि who proposed the theory of a coupling and repulsion, यानी कि युग्मन एवं विकर्षण के सिद्धांत को किसने प्रत्या-, प्रतिपादित किया। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा? Morgan, Bateson and Punnett, Hugo de Vries and Mendel. तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर यहाँ पे बारह का बी बता रहे हैं, जो कि राइट आंसर बेटसन एवं पेनेट के द्वारा किया गया था विकर्षण सिद्धांत, यानी कि जो बी ऑप्शन है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। आइए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने उपस्थित हो चुका है कि जंक डीएनए किसे को कहा जाता है, कि which of the following is called junk DNA, coding क्रम, नॉन कोडिंग क्रम, प्रोमोटर जीन या हिस्टोन प्रोटीन। तो यहाँ पे बता देना है कि जंक डीएनए किसको कहा जाता है। तो यहाँ पे तेरहवां प्रश्न का जो राइट आंसर होना चाहिए तो दोस्तों जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर नौ कोडिंग सीक्वेंस के साथ जा रहे हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर बी के साथ जा रहे हैं, उनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और ये एक प्रश्न उत्तर बता दीजिए कि पॉपुलेशन दिवस डे कब मनाया जाता है, यानी कि जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों। जल्दी से कमेंट बॉक्स में गोली की तरह से भी तेज आप छाप दीजिए कि पॉपुलेशन डे कब मनाया जाता है। तो यहाँ पे जंक डीएनए किसे को कहा जाता है, नॉन कोडिंग क्रम को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर जो बी है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने उपस्थित हो चुका है कि ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स are formed during. तो यहाँ पे बताना है कि ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स कब बनता है। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों, चौदह का। तो चौदह नंबर प्रश्न का जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर सी के साथ जा रहे हैं कि द्विगुणन यानी कि रिप्लिकेशन, जो कि राइट आंसर हो जाएगा option number C, C is the right answer for this question. और यहाँ पे देखिए प्रश्न को कि डेंगू बुखार किसके कारण होता है।
तो यहाँ पे बताना है कि डेंगू बुखार किसके कारण होता है, यानी कि dengue fever is caused by जीवाणु, विषाणु, प्रोटोजोआ या कृमि। तो यहाँ पे बता देना है कि डेंगू बुखार किसके कारण होता है। तो पंद्रह नंबर प्रश्न का जो राइट आंसर जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं कि विषाणु वायरस, जो कि राइट आंसर होगा option number B, B is the right answer for this question. और ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है दोस्तों कि, कि टाइफाइड में कौन सा टेस्ट लगता है, टाइफाइड में कौन सा टेस्ट लगता है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि टाइफाइड में कौन सा टेस्ट लगता है। हम लोग बाद में दूसरा क्वेश्चन पूछेंगे जो आपको आंसर देना है। तो यहाँ पे अभी के अभी बता दीजिए कि टाइफाइड में कौन सा टेस्ट लगता है और एच सी पी प्राप्त किया जाता है। तो एच सी पी प्राप्त किया जाता है क्या, क्लोरेला से, स्पाइरुलिना से, सेनेडेस्मस से या डी इनमें से सभी से। तो एस पी सी जो प्राप्त हम लोगों से गो किया, किया जाता है ये इनमें से सभी से, यानी कि जो डी ऑप्शन है, जो डी ऑप्शन है इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। और यहाँ पे प्रोटीन संश्लेषण के एमिनो एसिड को सक्रिय करने में किसकी आवश्यकता होती है, यानी कि which necessary to activate amino acid is a protein synthesis. तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि प्रोटीन संश्लेषण के एमिनो एसिड को सक्रिय करने से किसकी आवश्यकता होती है। तो उम्मीद करते हैं आप सभी का जो है वही आंसर आप दे दिए होंगे कमेंट बॉक्स में कि इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों। तो जो भी दोस्तों option number A T P के साथ जा रहे हैं उनका राइट आंसर हो जाएगा एडिनोरी, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, एटीपी का फुल फॉर्म होता है, याद रखिएगा आप। तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये क्वेश्चन दोस्तों पूछ लिया जाता है कि पीसीआर का फुल फॉर्म क्या होता है, पीसीआर का फुल फॉर्म क्या होता है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि पीसीआर का फुल फॉर्म क्या होता है। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने उपस्थित हो चुका है कि स्थानांतरण की प्रक्रिया संबंधित होता है, the process of translation related to DNA संश्लेषण, आरएनए संश्लेषण, राइबोसोम संश्लेषण, प्रोटीन संश्लेषण। तो यहाँ पे बता देना है कि स्थानांतरण की प्रक्रिया संबंधित रहता है। तो यहाँ पे अठारह प्रश्न का जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर डी बता रहे प्रोटीन संश्लेषण, प्रोटीन सिंथेसिस, जो कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो डी है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों हम लोग अभी ही पूछे थे कि पीसीआर का फुल फॉर्म क्या होता है, तो जो भी दोस्तों पॉली चेन रिएक्शन दिए थे उनका राइट आंसर हो जाएगा पॉली चेन रिएक्शन जो है वह पीसीआर का फुल फॉर्म होता है, पॉली चेन रिएक्शन। तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा वह ऑप्शन नंबर डी के साथ चला जाएगा। और जो भी दोस्तों नए जुड़े होंगे चैनल से वह जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों को अधिक से अधिक इस चैनल के बारे में बताने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि अब जो है बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही धाकड़ तैयारी हो रही है। आप तो देख ही रहे होंगे कि कितने धागा तरीके से आपको तैयारी करवा ही रहे हैं। तो हमारा जो उम्मीद है वह पैंतीस में पैंतीस लाना है, यानी कि हमारा जो लक्ष्य है दोस्तों वह पैंतीस में पैंतीस आपको किसी तरह से ला देना ही है। तो आप लाएंगे ही दोस्तों, ये हम यकीन जो कहता है नहीं होता है कि विश्वास आप पर पूर्णता बन गया है, तो आपका तो पैंतीस में पैंतीस जरूर ही आएगा, ये हम पूरे गारंटी के साथ कह सकते हैं।
और यहाँ पे बता दीजिए कि एफ किसी स्थिति में एफ टू पीढ़ी से पीढ़ी में समलक्षणी और समजीनी अनुपात समान होता है, यानी कि the phenotypic and genotypic ratio remains same तो same in F two generation is cause by. तो यहाँ पे द्विसंकर क्रॉस अनुरूप अपूर्ण या निरोधकात्मक जीन। तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो राइट आंसर क्या होगा उन्नीस का, तो उन्नीस नंबर प्रश्न का जो आंसर जो, जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर सी बता रहे हैं अपूर्ण प्रभावता, इनका राइट आंसर होगा option number C, C is the right answer for this question. चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने उपस्थित हो चुका है कि पारिस्थितिक तंत्र का संबंध किसके द्वारा दर्शाया जा सकता है? संख्या का पिरामिड, जीवभार का पिरामिड, ऊर्जा का पिरामिड और डी है इनमें से कोई नहीं, सॉरी इनमें से सभी। तो ऊर्जा का पिरामिड जो होता है वह सदैव सीधा रहता है। तो यहाँ पे पारिस्थितिकी तंत्र किसके द्वारा किसके द्वारा दर्शाया जा सकता है? तो यहाँ पे बीसवां प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा इनमें से सभी, यानी कि ऑल ऑफ दी जो है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ दीज. तो आइए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को कवर करते हैं और यहाँ पे प्राइमर्स आर यूज्ड इन, यानी कि प्राइमर्स का उपयोग किया जाता है। दोस्तों हम अधिक से अधिक इसलिए क्वेश्चन को बताने का प्रयास करते हैं, मान लीजिए इसमें तो इतना क्वेश्चन होगा ही, जैसे हम लोग इक्कीस नंबर प्रश्न देख रहे हैं तो इसका आंसर हम बताकर छोड़ देंगे, बाईस नंबर प्रश्न है इसका आंसर बताकर छोड़ देंगे, लेकिन हम अलग से और भी क्वेश्चन इसलिए इसलिए पूछते हैं ताकि आपको जो है अधिक से अधिक Rivision हो जाए। दोस्तों मेन बात है यही दोस्तों कि आपका पैंतीस पैंतीस लाना किसी तरह से दोस्तों, मेन मकसद है यही दोस्तों। इस चैनल के माध्यम से वही आपको दिया जाता है जो आपके लिए जो होता है ना कि महत्वपूर्ण हो, यानी कि आप सक्सेस का कार्य करे, यही मेन मकसद है आपसे किसी तरह से पैंतीस से पैंतीस लिवा देना ही। तो यहाँ पे प्राइमर्स का उपयोग किसके द्वारा किया जाता है? पीसीआर, क्लोनिंग, डीएनए संसाधन और डी इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ प्राइमर्स का जो उपयोग किया जाता है इक्कीस का जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर ए बता रहे हैं पीसीआर पॉलीचेन रिएक्शन, उनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दोस्तों, A is the right answer for this question. चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं और ये क्वेश्चन दोस्तों पूछ लिया जाता है कि, कि जो कॉपर टी होता है, कॉपर टी वह किसको रोकता है? ये प्रश्नोत्तर आप सुनकर ही आपको मालूम चल गया होगा कि हम पूछना क्या चाहते हैं। तो अभी से ही आप बता दीजिए कि कॉपर टी किसको रोकता है। आहार श्रृंखला के परस्पर समूह को क्या कहते हैं? A group of interconnected food chains is called. तो यहाँ पे आहार चक्र, आहार जटिल, आहार जाल या पोषी स्तर। तो यहाँ पे बता देना है कि आहार श्रृंखला के परस्पर समूह को क्या कहते हैं। तो यहाँ पे बाईस नंबर प्रश्न का जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर ए सी बता रहे हैं, यानी कि आहार जाल, फूड वेब, उनका राइट आंसर हो जाएगा option number C. C is the right answer for this question. चलिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न कवर करते हैं और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने उपस्थित हो चुका है कि जैविक शक्ति का मान निकाला जाता है। The value of biotic potential is calculation sorry calculation by. तो यहाँ पे प्रश्न इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों कि जैविक शक्ति का मान निकाला जा सकता है। वैसे हम लोग फिजिक्स में नहीं जाएंगे कि शक्ति का मात्रा क्या होता है, यहाँ पे देखिए दोस्तों हम एक एक तूर कर बताना चाहते हैं, तो यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा शक्ति का वैसे भी वाट होता है, याद रखिएगा दोस्तों, वाट होता है शक्ति का मात्रक। यहाँ पे हम लोग Biology ही देखेंगे, तो यहाँ पे देखिए तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ये तेईस का ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे जो ए है, जन्म दर माइनस मृत्यु दर, उसी को ही हम लोग जैविक शक्ति के मान निकालते हैं। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। ये जो है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और यहाँ पे बता देना है कि ट्रांसक्रिप्शन के लिए एंजाइम जरूरी है, enzyme required for transcription is, तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों, DNA polymerase, RNA polymerase, endonuclease और इनमें से सभी। तो यहाँ पे बता देना है कि ट्रांसक्रिप्शन के लिए एंजाइम जरूरी है। तो इस प्रश्न का जो सही आंसर होगा चौबीस का, चौबीस का आंसर जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं कि आरएनए पॉलीमरेज, जो कि यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा आरएनए पॉलीमरेज दोस्तों, ठीक। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने उपस्थित हो चुका है कि विभाजन जीन में कोडिंग क्रम को क्या कहते हैं, तो in split genes the coding sequence are called. तो यहाँ पे विभाजन जीन में कोडिंग क्रम को क्या कहते हैं, इंट्रॉन, एक्सॉन, सिस्ट्रॉन या ओपेरॉन। तो यहाँ पे पच्चीसवां प्रश्न का आंसर जो हो जाए हो जाएगा दोस्तों ये ऑप्शन नंबर जो बी है यानी कि एक्सॉन, जो कि राइट आंसर होगा। जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर बी के साथ गए हैं उनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों अगर सेशन अगर अच्छी लग रही हो तो लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों, और अगर चैनल से अगर नए जुड़े हो तो जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और यहाँ पे प्रश्न देखिए, ये प्रश्न हम लोगों से क्या कह रहा है कि एक परिवार जिनमें पांच बेटियां हैं, ठीक, को छठी संतान होने वाली है और बेटा होने की संभावना कितनी होती है। A family of five daughter only is expecting sixth issue, the chance of its being son is. तो यहाँ पे जीरो परसेंट, फिफ्टी परसेंट, पच्चीस परसेंट या सौ परसेंट। तो यहाँ पे हम लोग फिफ्टी फिफ्टी परसेंट खेलेंगे, यानी कि वन डे हम लोग खेलेंगे, यानी कि फिफ्टी परसेंट जो भी दोस्तों दे रहे हैं फिफ्टी परसेंट उनका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन जो सी है इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। या तो आप देखिए, और मान लीजिए पहले से पांच बेटियां हैं, या तो आपको छठवां जो लड़का या लड़की होगा, या आपको लड़की भी हो सकती है या तो लड़का भी हो सकता है। हम लोग फिफ्टी फिफ्टी के साथ ही जाएंगे दोस्तों, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो सी ऑप्शन है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और यहाँ पे देखिए कि कल्याण सोना किसकी किस्में होती है, in the following Kalyan Sona is variety of, तो ये धान की, गेहूं की, मक्का की या मटर की। तो यहाँ पे बता देना है कि कल्याण सोना किसकी किस्म होती है। तो सत्ताईस नंबर प्रश्न का आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों, तो जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर बी के साथ जा रहे हैं उनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि गेहूं की हो, हो, जो होती है वह कल्याण सोना किस्में होती है। और ये एक प्रश्न उत्तर जल्दी से यहाँ पे देखिए, धान की एक महत्वपूर्ण किस्में होती है। अगर आपको दोस्तों मालूम होगा तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि धान की एक किस्में कौन सी महत्वपूर्ण होती है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताने का प्रयास कीजिएगा।
और यहाँ पे देख सकते हैं प्रश्न को कि बी डी एन ए के पूर्ण घुमाव में कितने बेस पेयर्स होते हैं। यहाँ पे बता देना कि how many base pairs are in a complete terms of B D N A, दस, बारह, बीस या पंद्रह। तो बी डी एन ए के पूर्ण घुमाव में कितने बेस पेयर्स होते हैं? तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर ए के साथ जा रहे हैं कि दस पेयर्स, उनका राइट आंसर होगा option number A. A is the right answer for this question. आइए दोस्तों नेक्स्ट आप प्रश्न को कवर करते हैं और एक क्वेश्चन जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि मानव में गुणसूत्र, सॉरी यहाँ पे पुरुष, पुरुष ले लीजिए, पुरुष में गुणसूत्र कौन कौन से होते हैं, ऑप्शन एक्स वाई या एक्स एक्स। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि पुरुष में कौन कौन से गुणसूत्र होते हैं। और यहाँ पे बता देना है कि क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम के गुणसूत्र घटक होते हैं। Klinefelter syndrome has chromosome constituent. तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा, चार ऑप्शन आपको दिया गया है, तो चारों ऑप्शन में से कौन सा जो ऑप्शन है वह सही आंसर हो जाएगा। तो जो भी दोस्तों उनतीस का यहाँ पे बी बता रहे हैं उनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो बी है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आइए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने आ चुका है कि यौन संचारित रोग होता है, सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज आर, तो एड्स से क्लेमाइडिया, हर्पिस या डी इनमें से सभी। तो यहाँ पे देखिए, जो यहाँ पे देखिए कि यौन संचारित रोग कौन कौन से होते हैं, तो ये जो डी है इस प्रश्न का right answer all of these. ऐसा नहीं है कि दोस्तों क्लेमिडिया आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे एड्स भी है और हर्पिस भी है, तो आप लोग को तो मालूम होगा कि एड्स ही होगा होता है, तो आप लोग ए बी के साथ चला जाएंगे, चले जाएंगे, लेकिन यहाँ पे गलत हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे और भी होता है, ये डी के साथ हम लोग जाएंगे दोस्तों, जाएंगे डी जो है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने उपस्थित हो चुका है कि एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन स्रावित होता है, estrogen and progesterone is secrete by, तो अंडाशय, वृषण, अपरा या किडनी। तो यहाँ पे एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन जो स्रावित होता है यह किसके द्वारा स्रावित होता है, तो यहाँ पे इकतीस नंबर प्रश्न का राइट आंसर प्लासेंटा, जो कि राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी है, इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने उपस्थित हो चुका है कि राइ राइबोसोम का बृहत समूह क्या कहलाता है। A large cluster of ribosome is called मेगो, मेगासोम, माइक्रोसोम, ओलिगोसोम या पॉलीराइबोसोम। तो यहाँ पे बताने के राइबोसोम का बृहत समूह क्या कहलाता है। तो बत्तीस नंबर प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा, जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर डी के साथ जा रहे हैं कि पॉलीराइबोसोम, उनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने उपस्थित हो चुका है कि इनमें से सबसे ज़्यादा ऊर्जा प्राप्त किया जाता है, ऊर्जा का मात्रक सबसे बड़ा मात्रक क्या होता है दोस्तों? अरे यार हम लोग तो Biology देख रहे हैं, तो उ-, तो जल्दी से बता दीजिए दोस्तों, थोड़ा सा समय लगेगा, जल्दी से बता दीजिए कि ऊर्जा का सबसे बड़ा मात्रा क्या होता है। वैसे ऊर्जा का जूल में मापते हैं, ठीक, तो बता दीजिए दोस्तों।
और इलेक्ट्रॉन वोल्ट में भी मापते हैं, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में भी ऊर्जा का मापते हैं। और ऊर्जा का सबसे बड़ा मात्रक बता दीजिए क्या होता है। वैसे हम लोग फिजिक्स फिजिक्स सॉरी फिजिक्स नहीं, हम Biology देख रहे हैं, तो यहाँ पे Biology वाले को भी फिजिक्स पढ़ना है, याद रखिएगा। और यहाँ पे है कि इनमें से सबसे ज़्यादा ऊर्जा प्राप्त होता है। Which of the following is receive maximum energy, उत्पादक, प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीयक उपभोक्ता, अपघटनकर्ता। तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो सही आंसर हो जाएगा तैंतीस का, वह ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो ए ऑप्शन है उत्पादक यानी प्रोड्यूसर, जो कि इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दोस्तों। और जो भी दोस्तों नए जुड़े होंगे चैनल से वह जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और लाइक नहीं किए होंगे वीडियो को जरूर ही लाइक कर लीजिएगा, और अपने दोस्तों को अधिक से अधिक इस चैनल के बारे में बताने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि ये जो चैनल उम्मीद करता है वह सिर्फ आप पर ही उम्मीद करता है। आप साथ हैं तो हम आपके साथ हमेशा के लिए हैं दोस्तों। तो आप जो है इस चैनल के बारे में जरूर अधिक से अधिक बताने का प्रयास कीजिएगा, या वीडियो को अधिक से अधिक जरूर शेयर करने का प्रयास कीजिएगा अपने दोस्तों में। और यहाँ पे बताना है कि ओजोन की मोटाई मापी जाती है, तो यहाँ पे बता देना है कि इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। वैसे ओजोन का सूत्र होता है ओ थ्री, और ओजोन दिवस जो मनाया जाता है सोलह सितंबर को मनाया जाता है, और ओजोन जो पड़ता है वह स्ट्रेटोस्फीयर में पड़ता है। और यहाँ पे ओजोन की जो मोटाई है यह किस में मापते हैं, एन टी यू, डोबसन या part of million of kilometre. तो यहाँ पे इस प्रश्न का जो राइट आंसर हो जाएगा, जो भी दोस्त ऑप्शन नंबर बी के साथ जा रहे हैं डॉप्सन इकाई, जो कि राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर जो बी है इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे प्रश्न भी आप सभी के सामने आ चुका है। और एक प्रश्न उत्तर इस प्रश्न से पहले दोस्तों जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि जो एलिसा जो टेस्ट होता है, एलिसा टेस्ट वह किस रोग में होता है, एलिसा टेस्ट जो होता है वह किस रोग में वह टेस्टवा लगता है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दीजिए दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा। और यहाँ पे पैंतीस नंबर प्रश्न भी आपके सामने आ चुका है कि by whom hybridization is recognised, यानी कि संकर की पहचान किसके द्वारा की जाती है, पीसीआर, ऑटो रेडियोग्राफी, एलिसा या इलेक्ट्रोफोरेसिस। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा दोस्तों कि संकर की पहचान किसके द्वारा की जाती है। तो पैंतीस नंबर प्रश्न का जो भी दोस्तों ऑप्शन नंबर बी के साथ जा रहे हैं, यानी कि ऑटो रेडियोग्राफी, उनका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो बी है इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा। और एलिसा जो टेस्ट लगता है वह एड्स का जो भी दोस्त बताए थे एड्स में लगता है, जो कि राइट आंसर हो जाएगा। और टाइफाइड में जो लगता है वह विडाल टेस्ट लगता है, याद रखेगा। तो उम्मीद करते हैं आप सभी को जो है ये सेशन अच्छी लगी होंगी, लगी होंगी तो एक लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों। और लास्ट में जो कमेंट कीजिएगा लास्ट में कि ये सेशन आपको कैसा लगा ना, लास्ट में जरूर कमेंट कीजिएगा कि ये सेशन आपको कैसा लगा। तो उम्मीद करते हैं आप सभी को जो है वह सेशन अच्छी लगी होंगी, लगी होंगी तो एक लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों। और अगर चांस से अगर नए जुड़े हो तो जरूर ही सब्सक्राइब कर, कर लीजिएगा। इसी प्रकार से महत्वपूर्ण सेशन आते रहेंगे ताकि बोर्ड एग्जाम में आपसे अब एक भी प्रश्न तो ना छूटे। तो हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए और अपनी तैयारी को मजबूत करते रहिए। तो अभी के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद।